सब्सक्राइब केजिए रमन क्लासेश यूट्यूब चैनल को और बिल आइकन को दबाएं हमारे नए वीडियो के अपडेट पाने के लिए कैसे हैं आप लोग रमन क्लासेश में आपका फिर से उगाश भागात है आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं कोमन ग्रेजुएट लेवल एक्जामनेशन 2015 के नोटिफिकेशन के अंतरगर्द दिनांग 218 2016 को एक्जाम जो हुआ था तो आज हम लोग उसके पूछे के कोस्टंस के बाएं मैं डिसकस करेंगे ताकि आपको पता चले कि जारखन जो कोमन ग्रेजुएट लेवल में किस टैप आपको कोस्टंस आता है पैटर्न क्या है और उसका कोस्टंस का लेवल क्या होता है तो मैं आपको बता दो कि कोमन ग्रेजुएट लेवल एक्जामनेशन जो हुआ था उसमें टोटल कोस्टंस जो 150 कोस्टंस थे जिसमें कि आपके जीके से आपके जो 40 कोस्टंस पूछे पाइजाम में होता है तो आपको मैं बता दूँ कि ह्षारखंड जीके से आपके जो टूटल कोसंस आपके 30 कोसंस पुछे गए थे और एक बात आपको पता है कि कुछ कोसंस जो है हमेजा आपके repeat होते रहते हैं आपके हर एक exam में चाहे हो कोई भी exam हो तो इसलिए आप इसे अच्छे से और पूरी वीडियो को जरूर देखें तो चलिए हम लोग डिसकस करते हैं पहला जो questions है आपका पहला जो यह section है यह आपका जीके section है तो इसमें आपके जो total है यह आपके 40 questions है तो चलिए हम लोग देख लेते हैं questions किस टाप के पूछे गयते हैं यह हम लोग शुरू करते हैं पहला जो section है आपका जीके का section है तो इसमें आपके 40 questions पूछे गयते तो पहला question जो आपका देखिए current affairs से पूछा गया तो देखिए current affairs का जो है यह तो अभी आप नहीं Catholic Church में संत की उपादी से विभूसित किसे किया जाएगा तो यह आपका देखिए option जो है डी नंबर इसका सही option है Mother Teresa चलिए उसके बाद चलिए दूसरा question जो है आपका यह राज्जी और राजधानी से questions पूछा गया था जो कि आपका देखिए इसमें पूछा गया था कि रो से आपका questions पूछा जाता है तो इसमें जो आपके current में उसमें यह news में रहे होंगे इसलिए आपके questions डाले गए तीन नमर question हम देख लेते हैं इसमें कहा गया है आपका कि निमलिखित में वह भासा कौन सी है जो कभी कभी अर्वी लिपी से संसोधित संस्कृत में लिखी जा है चार्ल्स डार्विन यह आपके जीके question है इस तरह के question आपके पूछे जाते हैं हमेशा से के एक्जाम में आपके questions रहते हैं चलिए पांचवा नमर आपका जो question है खेल खिलारी से आपका पूछा गया था कि IPL 2016 में जो है महेंदर सिंग धौनी कौन से टीम का पर्तिवनी है तो किये थे तो आपके इसमें जो है वो सीनिंग पूने सुपर जैन से हैं वैसे चन्ने सबरकें शोल मैं यह राइजिंग सुपर जैन से खिले थे चलिए च्वान नमर कोशन है देखिए रॉबिन सिंग 2015 इंडियन सुपर लिग में निमलिखित में किस टीम के लिए खेले थे तो यह आपका ए नमर होगा दिल्ली डाइनोज एफसी तो यह आपका सही एंसर है चलिए साथ नमर आपका देखिए है भविष के खादि संकट के लिए वेकल्पिक्स समाधाना और बुलू क्रांति के अग्रदूत हित्तु निमलिखित में किस वहत्ती को आपका सांती पुरुष का 2015 से सम्मानित किया गया था तो यह इसका जो एंसर होगा ए नमर होगा डॉक्टर एम बिजय गुपता चलिए और आपके जो आठ नमर सही अंसर आपका दिया गया है जहीं किस खिल से समंधते हैं पूछा गया यह आपका यह डी नमर है फार्मूला वब देख पा रहे हो गया जो ऑपके खेल खिलारी से आपके पूछे जा चुक हैं तो खेल खिलारी जो है आपका बहुत इंप्वर्टन ट्रॉल हो रहा है कोई भी एक्जाम में आप देखिएगा यह दस नंबर कोस्टन देखिए यह भी आपके खेल सही समझ्दीत कुछन है जिसमें पुछा गया कि निमलिखित में कौन से भारती किर्केटर को मैलीवर्ण किर्केट क्लब का आजीवन सदेश्ता से समानित किया गया है तो आपका यह बी नमर स्वारग वंगली का सही अंसर है यह 11 नमर आपका देखिए कि नेशनल हराड मामरे में अरजीदार निमलिखित में से कौन से हैं कौन है इसमें तो सी नमर है सुर्वनियम स्वामी यह आपके कुछे गया है बारह नमर आपके लोग देख लेता है बारह नमर आपका पूछा गया है कि पॉलेंट की राजधानी कौन सी है तो आपका यह बी नमर वार्साव इसका सही अंसर है तो आप देखिए कि जो कारेंट में आपके जो अभी न्यूज में रहा है जो देश तो उसका कंट्री लगए आपका पूछा याता है को एक एक्जाम में तो आप वह हमेशा एकलिस्ट बना लिजेगा इसमें आपका बूक का नाम है और प्रामिनिस्टर मैं तो यह बूक आपके बी नमर सही अंसर है जनातर ठाकुर की यह रशना है चौदर नमर मों देख लेता है निमलिखित में से किसका समंद्ध परमानु की खोश से है यह आपका बोदीजी कोशन है आपका बी नमर होगा निल्स नमर कोशन है कि निमलिखित में किस भारती अमरीकी सिक्षा को गनित विद्या और विज्यान सिक्षा में उसक्रिस्टा के लिए बराग मामान राष्टी पृस्कार से इस नामित किया गया तो आपका एग नमर सही अंसर है दर्संद्ध जैन तो देखेंगा एवाट से आते है देखें आपके पूछेंगे चली आठारा नमर देखें फिर आपके जो हैं यह आपके बोक्त से पूछे हैं de girl on the trend ये किन के हैं यह आपका बी नमर होगा पाउला होकिंस अपनेश नमबर कुश्चन है आपका कि Gregor Johan Mendel निमलखित मेंचे किस विज्यानिक विकार से समंदीत हैं आपका C नमबर है अन्वाणसिक लक्षनों की विरासत के नियम के लिए माना जाता हूं आपका D essential गांदी के लेखक कौन है आपके तो B नमर महातमा गांदी प्राइद भी पठार विश्व के सबसे पुराने भुभागों में से एक निमलिकित में से किसका हिस्सा था तो ये सी नमर है कौनवानना भूमी चलिए 22 नमर कुश्वन आपका है कि भारती सम्विधान के अनुसार बिढहान सब्सें निर्वार्चिन होने वाले सवधस्वकी अधिक्तमव संख्या कितना है वह पुछा गया किटना होता है तो 500 आपका होता है चलिए 23 नमर पुछा गया कि चोड़ी कॉरा जो है तहसिल कौनसे जिले में यह पुछा गया आपका गॉरग पूर में दिन नमर कोछा गया क्या का उपरी सदन जिसे राजसभा कहा आता है कि अध्यक्षता जो है कौन करते हैं तो यह उपराश्टपती सीन नमर आपको पूछे गया है तो आपके 22 भाग में पहले विवाजित गया तो इसका आंदोलन अपने शुरुवाती चरन में कुडूग धर्म की नाम से जाना जाता था तो इसका जो सही अंसर आपका टी नमर ताना भागत आंदोलन चलिए उसके बाद 27 है आपका नीती आयो के अध्यक्ष कौन होते हैं यह आपके पूछे गए तो ए नमर पढ़ान मंत्री यह याद रखिएगा 28 नमर कुル्स ना आपका 5000 वर्शी योजना में निब्लिकित में उद्धेस जो है आपके दो उद्धेस थे तो पांचवी-पंचवशी योजना में यह याद रखिएगा तो पांचवी-पंचवश योजना में आपका B नमर जो सही अनसर है वो आपका गरीबी उनमलन और आ आपका सी नमर है धातु धातु को इसमें आपके बने होते हैं इसमें चलिए तीस नमर आपका जो कोशन है उसमें कि जारकन पंचायती राज अधिनीवन कारिकरम की घोषना करने वाले नेता निमलिखित में कौन थे तो सी नमर इंद्रा गांधी ने विशुत्री कारिकरम की घोषना की थी यह भी कोशन सापका बहुत रिपीटेट कोशन रहता है 33 नमर कोशन देखिए जनवरी 2016 के इस्तितिक अमसार भारत में वितवन्तरी का नाम बताईए करेंड कोशन है आपका उस समय आपके अरुन जोट ली थे 24 नमर कोशन देख लेते हैं जहारखन निमलीखित में से कौन से खनीज का एकमात उत्पादक है तो डी नमर याद रखिएगा प्राइम कोकिंग कोल इसमें आपका सही अंसर है चलिए 35 नमर कोशन देख लेते हैं जनवरी जनवरी 1-2-16 की इस्तिती कमसार भारत में कितने उच नियाले हैं तो आपके बी नमर सही 24 का उच नियाले है तो आपके बी नमर कोशन आपका पंचाती राज वैश्ता में 33 संरचना की सबसे उची अस्थान निमलीखित में से किसका है तो आपका जीला परिश्यद है यह आ सबसे उचा जिला परिश्यद है ग्राम सभाब का देखिए सबसे नीचे में होता है उसके बाद 38 नमर कोशन देखिए कि जहारकण में निमलीखित में से कौन से तेवारों में लड़कियां रंगीन कागच की लकडी बांस का एक फ्रेम को सजाती है और आज पास की यह बाद यहारकण में इसको कौन सा जिला वीशुके अब्रक के मुक्षरोतों में से एक है इसमें जो ओप्सन देना चाहिए था आपका कोडर्मा वह आपका उप्सन नहीं था इसको एसको के खेंसिल कर दिया थहां लोग देख लेते हैं जो कि आपका पूर्षामें है तो तो चलिए यह थे आपके जीके के कोस्टन जिसमें कि आपका जीके से पूछा गया था कि आपका सबसे सक्तिसाली टेलिस्कोप आलमा कहां इस्थापित की गई है तो चिली का कि आटा कामा रेगिस्तान या देखिएगा इसको 41 चलिए अब हम लोग साइंस के कुस्टन देख लेते हैं 42 से आपके साइंस के कुस्टन शुरू हो गया है तो 42 आपका देखिए साइंस का कुस्टन है कि उन विशिस लक्षनों को पहचान कीजिए जो मनुष्ट के चार सब्सक्राइब के कोस्टन से इसको देख लिए आपका एंसर आपका ए नमबर होगा 1.39 चलिए 44 कोस्टन देख लिए इसमें आपका कि भारी पानी में सधारन साबून जो है काम नहीं करता है क्योंकि सीए प्लस टू आयन और मैंगनिसियम प्लस टू आयन आयनों के साथ जो आपका यह नमर होगा हानिकारेग को रोकने के लिए चलिए 46 है इसमें देखिए इसमें बोला कि कौन सा एक्वेशन जो आपका सही नहीं है बागी बाद आपका सब जो है वह सही समंद दरसाता है उसी परकार 47 कोस्टन है आपका कि 2 और 3 को किस परकार वैस्थित किया जा सक सकता है कि इसके जो परिणामी परति रोद जो है वो चार ओम हो जाएं तो यह भी आपके कोस्टन से हैं तो यह आपका ए नमबर जो होगा आपका सही अंसर होगा कि समांतर में आपको 2 और रखिएगा और 3 ओम को जो आप सिरीज में रखिएगा चलिए 48 कोस्टन है आपका क लेशन अंबल जो है उपाच्य कौन सी परकिरिया से समंदित है तो आपका सी नमर होगा कार्बन इस तरी की करन परतिक्रिया 49 जो आपका कोस्टन है आपका पुछा गया कि ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है किस कारण से होता है तो आपका बी नमर सही है पेजल में नैट्रेट की उच अस्तर के कारण चलिए 50 नमर कोस्टन है आपका कि उपकर्ण गरंथी का जो कारी होता है क्या है यह पुछा गया आपका एने सील जो होता है वह आपका नियूट्रल होता है चलिए बावन नमर जो है उसमें आपका कहा है कि दर्व्मान में तो वस्तु के भार में जो परिवर्तन का परतिसत कितना होगा आपका सी नमर ही 20 परसंट ही बड़ोत्री होगी इसमें सी नमर का सही अंसर है 53 कोशन देख लेता है यह आपका देखिए इसमें को कोशन दिया हुआ है तो इसका आप देखेगा इक्वेशन में बिठा करके आपका यह डी नमर यह सही अंसर है पीवन बाइपी टू एक्वल टू एम बाइम टू का आपका होल वन बाइटू चलिए उसके बाद चववन नमर आंत्र में चलिए फिप्टी स्फोसन पूछा गया आपका की जीनस का जो नीला रंग जो है किस डाइक के कारण होता है तो आपका जो परतिस्थापन अभी केलिए इसमें होता है चलिए हम लोग देख लेता है इसमें कहा गया कि चॉकलेट बनाने में परियुक्त ठोस कोको में कौन सा रसाइन दिखाई पड़ता है तो डी नमबर है आपका ये ट्राइक्लोरो इथेन 59 है आपका कि एक उत्प्रेरक्परकिरिया की दर में किस प्रकार की विर्धी करता है तो ए नमबर होगा इस सक्रियन उर्जा अवरोध के कम करके चलिए साथ पूछा गया इसको क्या करते हैं तो ए नमबर उसका सभी अंसर है रिट्स अब जो कोस्टन है आपके मैस से पूछे गए तो आप देख लिए कि मैस के आपके कौन-कौन सेक्टर से पूछे रहे तो देखिए तो पहला जो एक्सट नमर है आपका ये नुम्रीकल वेस्ट वेस्टन है इसको सकते हैं आप मैंने सबका टीक मार दिया है उसी पका देख लिजेए यह भी आपका है 66 है तो इस तरह आप देख सकते हैं सारे कोस्ट को आप इसमें देखेगर सेवन भी आपका इसी टाइप का है सारे को संच जो है प्रेक्टिस को कर सकते हैं इसमें सारे मैंट के जो यह जो लेवल होता है जो आपके नेशनल लेवल पर जो एक्जाम होती है वही लेवल पर आपके कोच्छ लगवग मैं के पुछे गए थे आप जहां तक देखेगा कुछ-कुछ आपको डायरेक्टली भी आपका मिल जाएगा वहां से पर प्रैक्टिस मैं का किजिए गातो वहां से आप सीजल के जो प्रैक्टिस चेट हैं वहां से इसको बना सकते हैं और देखेगा इसमें और सिरिफ के भी कोस्टेंच थे आपके लगवग सारे से कोस्टन त्सके पुछे इस में आपके 20 कोस्टन सके पूछे गाएंगे比 कुछ कुछ तो आपका डारेक्ट है आपका डारेक्ट आप इसको सॉल्व कीजिए ना बन जाएगा इस मेंसुरेशन से अपके विद्थिन को संसे पूछे गए थे कि आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं वीडियो पॉज करके आप इसको बना लीजिए गा आपके यह दिखे आपके डाइग्राम से को सन संसे आपके दिये गये हैं उसका डेटी फाइप में आपका सिंपल को सन्साइब का 6 में उस टाइप का है कि इसमें कितने बैट तरह आता है उसमें आपको बोलेगा कि पांस के चार तूरंद बात पहले आवाद कितना आता है यह सब दीटीनाइन में आपका भी डाइग्राम कोस्टन सब्सक्राइब को संसे तो यह सब ब्रीजनिंग के लेबल लगवक सारे एक लगवक एक ही जैसे हैं आप इसको प्रैक् सब्सक्राइब उच्छे गयते हैं अब देख लीएं का आप अगे तो यह सब आपका देखिए आपके लगवक आपके मिल रहे हैं लगवक पांसिस्टोंट ज्यादा ही आपका लगवक दो दूस्टोंट अपके लिगर के लाववक आठने वापके फिगर के हैं टोटल है आपके रिजनिंग में लगवग आपके जो आने वाले एक्जाम होंगे लगवग यही पैटन पर कोस्टन सब रहेगा चुनकि कोमन ग्रेजुएट लेवल एक्जामनिशन है थोड़ा तो आपको हलका तो आपका जो इस्टेंडर रहेगा इक कॉस्टन का कि अब हम लोग देख लेता है जो कॉश्टन से आपके जो कंप्यूटर के कोस्टन से कंप्यूटर के जो कोस्टन से शुरू करते हैं लोग चलिए 101 नंबर जो है पहला जो है आपका संचालन पढ़नानी के बारे में निवन में कौन सा कथन गलत है यह सब आप दे देखिए इसका सभी नमर डी है चलिए उसके बाद देखिए 102 है कौन सा निर्गम युक्त एक पैन का उप्योग कंप्यूटर से प्राप्त समादेशों के अधार पर कागज पर चित्र बनता है तो आपका यह नमर होगा तो संपर्तिकों की रचना के लिए आवेश्यक डॉट्स बनाने के लिए कौन किस परकार का प्रिंटर लेजर लाइट का उप्योग में लेते हैं तो यह लेजर प्रिंटर चलिए उसके बाद आपके सौटकट की से पुछे गए थे कि विंडोज एट में विंडो या डेक्स् चौँ में आपका देखे पूछा गया है अपका एक्स्टेंशन पूछा गया देखिए माइक्रोशव्ट एक्सेल फाइल विए विश्वस्तर में अधित्त्री संख्यात्मा कोड की रूप में जाना आ तो इनमें से क्या कहते हैं तो आई-पी आट्रेस कहते हैं देखिए इसमें बहुत सारे हिंदी तर्म है आपको दी नहीं आ रहा आप इंग्लिस टर्म भी आपका लैप साइड में है आप उसको देख सकते हैं कौन सा एक निवेश युक्त है देखिए आप समझ नहीं पाईएगा लेकिन आपको यहां पर इंपूर्ट दिवाइस देखिए आपका ओपरेटिंग सिस्टम है अगा चलिए 109 नॉमर्ट कोसन देखिए आपसे पूछा गया है कि रिलेशन डाटाबेस मेनेज्मेंट सिस्टम के लिए आपका मायक्रोषफ्ट विंडोर्टिंग सिस्टम आपका इन में से कौन है जो कि आपका डाटाबेस मेनेज्मेंट सिस्टम के लिए इसको बनाए गया है तो आपका यह डी नमर एमस एक्सेज तो देखेंगा बहुत सारा हिंदी जो देखेंगा थोड़ा इसमें लगेगा लेकिन आप इंग्लिस आप इस जरू देखेंगा इसमें पूछा गया है कि आपका जो रिफ्रेश और एक्टिव विंडो के लिए आप क्या आप कौन सा की यूज करते हैं वह विंडो एट में देखेंगा इसमें बहुत सारा विंडो एट से रिलेटर आपको पूछे गए हैं तो आपका फाइप होगा इसका इस पी जो है आइस पी देखेंगे मैं पिसला वीडियो में भी बताया था आइस पी का यह आपका पूरा हंड्रेड परसेंट इसको याद रखेगा हर एक एक्जाम में आपका इंटरनेट सर्विस प्रवाइडर आइस पी इसका जो टेली कॉम्निकेशन में भी जो जानते होंगे इसको इसका यह स अब होता है तो आपका जो बी नमर जो है फ्रॉम इसका सही होगा चलिए आपके बहुती कंप्यूटर के अंदर एक अभासी कंप्यूटर चलाने के अनुमति आपको निमलिकित में से कौन सा प्रोग्राम देता है तो आपका वीम प्रेयर जो है वह सहीं अगे कॉस्चन अप्लिकेशन और मल्टीपूल के लिए होता है तो आपका देखिए सी नमर सही अंसर होगा डिस्ट्रिब्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम देखिए आपका अंदर-अंदर से कॉस्चन इसमें पूछा गया है तो यह सब आप देखिएगा कि इस टाइप का कॉस्चन है मेरा तो आल्ट प्लस टैब इसका सही अंसर चलिए आव गया है आपका इसमें पूछा गया कि ऑपरेटिंग सिस्टम का जो फंक्षन है वह इसमें से क्या है तो डी नमबर है आपका कि सारा चीज आपका इस सब करता है फाइल मेनें डिवाइस मेनेजमेंट और शिडियोलिंग जोब इस सारे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के चलिए आप 117 नमर देख लिए इसमें आपका पुछा गया है कि लॉलीपॉप के बाद एंड्रोयट संचालन प्रणानी का जो नमीनतम जो वर्जन है वो कौन सा है आने वाले कौन से हैं लॉलीपॉप के बाद यह बी नमर म आपका देखिए तो 19 नमर जो कोशन है आपका यह डिफिनेशन है तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो है यह क्लाउट कंप्यूटिंग आपका डिफिनेशन दिया हुआ है उसी परकार आगे के जो है आप डिफिनेशन जैसे की डेटा है वह सब का डिफिनेशन देख जो आपका डेक्स्टॉप विंडो में विश्त्रित करने के लिए निमलिख में किस आपका उप्योग की आता है तो आपके बहुत इंप्पोर्टेंट है तो चलिए हम लोग जारकंड जीगे कर देख लेते हैं इसमें पूछा गया आपका की वह एक लोते भारती खिलाडी क कोन हैं जिनका नाम द्यार 15 में जारी की गई फोस पर्तित का में विस्व के एक सो से ज्यादा वेतन पाने वाले में सामिल है तो बी नमर महंद सिंधोनी 122 नमर आपका है फुल डूंगरी निमलिखित में किस सहर के निकट इस्थित है तो यह आपका घाट सीला सही अंसर है कि नमर बिर्सा के नेत्रित में उल्गुलान का मतलब क्या होता है यह पुछाद आपका डी नमर विद्रोग 124 पूस्तक मारांग घोडा निलकॉंट हुआ के लेखा कौन है तो आपका महवा मांजी तो आप देखेगा कि मेरे जो वीडियो लगातार कोई देखते हैं तो ज कि में 125 नमर कोशन जो है आपका देखे यह रगवर दास के बारे में पुछा गया कोशन है जहारखंट के पहले गयर आदिवासी मुकमंत्री के संदर्व में गलत है तो देखें कोशन भूमाया है उनका नाम नहीं दिया है बट उनी के बारे में पुछा गया तो डी नमर ज देखें इसमें पुछा गया कि मुकमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना के संदर्व में कौन सा कथन गलत है देखें इसमें गलत पूछा आपसे तो डी नमर आपका सही अंसर है चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं कि चलिए 128 नमर कुछन है जहारखंड की पहली राजभासा कौन सी है तो यह बी नमर हिंदी है चलिए 39 आपका कौन सा सहर भारत को मायका रजधानी की रूप में जाना आता है तो ए नमर कोडर्मा चलिए 130 से आपका जादू गोड़ा यूरेनियम खादान जहारखंड के नि पुर्वी सिंभु में 131 से हैं यूसित किस जिले में तामबायस का श्मिद भंडार है तो यह भी आपका ए नम्बर पूर्वी सिंभू मैं जानुर्धा जहारकंड से नहीं है यह आपको पुछा गया तीनों आपके जो हो जारकंड से ए नमबर जो है वह हो आपका सीमा वर पर आयोजन करने के ऑनलाइन भुक्तान पढ़नाली शुरू किया है तो किस बैंक के सहयोग से यह आपका सही अंसर है एक्सिस बैंक यह करेंट करेंट को सन्हें उसके बाद 134 में विर्षा मुंडा को और किस नाम से जाने जाते हैं यह पूछा गया आपका तो यह धरतियाब भूपिता बी नम्मर सही अंसर है तो 135 स्री सामित सिखर जी का और किस रूप में जाना याता है तो ए नमर होगा पारसनात पहाड़ी को का याता चलिए फरवरी एक दो यार्शोला की इस्तिति हो सजारकट के खेल युवा मामले के मंत्री कौन है यह पूछा आपका तो उस समय आपका जो डी नमर सही अंसर है श्री अमर कुमार बावरी जो नका सही अंसर है चलिए 137 आपका बसंद बंची के तुम्हार किस मौसम के आगवन का गृदूत है तो आपका बी नमबर सही है बसंद चलिए 138 आपका निमलिखित में कौन सा कथन बिर्शा मुंड़ा के स संताल समाज की स्थापना की यह गलत है बांकी बात जो है आपके वह सब सब सही है 139 का निमलिखित में से कि सेवा को AWC में परदान किया जाता है तो यह सी नमबर होगा जीला अस्तरी खेल पत्युक्ता 140 है जहरकंड में इंडियन स्कूल आप माइन्स कहां पर है धनबाद म है चलिए 141 है हमारी धरोवर योजना का उद्देश क्या है तो भारती संस्कृति में समग अवदारना के तरह भारत में अल्प्सुंक्यों समझाए को समीत विरासत को संरक्षित करना तो बी नमबर सही अंसर आपका 42 कोशन पूछा गया है कि संगीत के इन परकार में कौन स समस्याओं मैं से एक नहीं है तो आपका सी नमबर है आपका किरसी भूमी की परचुत मात्रा में उपलबता यह आपका सही अंसर है चलिए 144 में भी आपका वैसा ही पूछा को है कि तिलका मांजी के संदर में कौन सा कथन गलत है गलत पूछा गया यह आप देखेगा तो सी नमबर होगा तिलका मांजी रामगर की पहाड़ियों में गुरूला युद्ध का नेतित किया था चलिए उसके बाद 145 है आपका की जहारकन के पत्सित छट पूजा किस देवता के रादना के लिए की जाती है तो सुरी भगवान 145 का ए सही है भारत के राज्यों के गठन में के समय जहारकन का अस्थान कौन सा है तो बी नमबर 28 मुराक्षी नदी का उद्गम अस्थल कहां पर है तो ए नमब तिरकुट पहाड़ी निमलिखित में से खेरवार विद्रोग नेताओं में से कौन है तो बी नमर होगा भागिरत मांजी चलिए उसके बाद 49 का है आपका कि टाटा आइरन वंग इस्टील कंपनी के संस्तापक कौन है तो यह बी नमर जमसेद जी टाटा चलिए 150 नमर कोशन थे आपके तो यह आपका सी नमर फर्मोकल इसका सही अंसर है तो चलिए यह थे आपके जारखंड को में ग्रेजुट लेवल एक्जाम निसन आपके जो हुए थे 2016 में तो यह आप देखें होंगे किसका कैसा पैटर्न है को स्टैप से पूछे गये हैं तो जो एक्जाम आप के कोसंस लेवल रहने की उम्मीद है तो चलिए और भी हम कुछ इस टैप कर वीडियो ले करके आप लों के सामने जरूर आएंगे तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रही है जो सब्सक्राइब नहीं किये हैं जरू सब्सक्राइब कर लें लाइक से कोमेंट करना ना भू नहीं है थैंक यू